अपने हाथों को उठा बाइबल समेत बोलो परमेश्वर ये वचन मेरे शुद्ध रहने का आधार है मागो उची आवास में उदी बेच चाने उदे मुटे दे सलीवे सारे आई दुकान दा मुखला होते देले सारे आई दुकान दा कलाओ तबीवे दुनिया दे चानन लई हने राया जी हो गिया भिको अजी या सूदा नसीबर की तैस हो गिया अपने हाथों को उठा आप बोलो परमेश्वर मेरे अंधेरे को आपने सलीव पर दूर किया आप जी उठे अपने हाथों को उठाओं बाइबल समेत जो कुछ आज मैं सुनूँगा मैं फलों को लेके आपका उची हावास में सारे आगी दुखागा निकलाओ तबीबे अपने हाथों को उठाओ गेर भाशाओ में अगले पांच मिनिट दुखागा अपने हाथों को उठाओ गेर भाशाओ में अगले पांच मिनिट सब को आयर सब लोग अपने हाथों को उठाओ गेर भाशाओ में अपने हाथों को उठाओ आप जहां से भी देख रहे हैं जिस देश से भी देख रहे हैं अपने हाथों को उठाओ अपने अपने देश के लिए प्रार्थना करेंगे अपने हाथों को उठाओ जिस देश से आप देख रहे हैं जिस कंट्री से आप देख रहे हैं अपने कंट्री के लिए अपने हाथों को उठाएंगे Bible कहती है, एक अच्छा Christian, एक अच्छा citizen भी होता है अपने हाथों को उठाओ, अपने देश के लिए प्रार्थना करें अपने पांच मिनट अपने हाथों को उठा के अगले पांच मिनट अपने हाथों को उठाएंगे अपने देश के लिए प्रार्थना करेंगे, आप जिस भी देश से देख रहे हैं अपने देश के लिए, जैसे हम इंडिया में हैं और हम इंडिया के लिए प्रार्थना करते हैं, अपने हाथों को उठा कर अपने देश के लिए प्रार्थना करते हैं, अपनी आर्मी के लिए प्रार्थना करते अपनी पुलिस फोर्स के लिए प्रार्थना करते परमिश्र का आत्मा उनके साथ हो उनको मौत से बचाए उनको हादसों से बचाए उनको शैतान की सब चालों से बचा के रखे इंडियान एकॉनमी के लिए प्रार्थना करते परमिश्र का आत्मा से छुए Politicians के लिए प्रार्थना करते हैं परमिश्व का आत्मा उने जुए इंडिया के Blessings के लिए प्रार्थना करते हैं इशुमसी के नाम में Agriculture के लिए प्रार्थना करते हैं वो बढ़े इशुमसी के नाम में फाइनेंस के लिए प्रार्थना करते हैं, वो बढ़े और ब्लेस्ट हो युशुमसी के नाम में, अपनी हाथों को उठाओं, आने वाले पीधी के लिए बच्चों के लिए प्रार्थना करते हैं, परमिश्रो का एक्सिलेंस का आत्मा उनमें कारे करें, लोगों की अवेरनेस के लिए प्रार्थना करते हैं, शुमसी के नाम में, खुदावन का आत्मा बड़े कारे करे, आमेन उन्चा, ये आशिश हमारी है, स्वागत है, स्वागत है जर्च, आलेलूया, I think ये पहला संडे है, ये पहला संडे है जब हम कंप्लीट हॉल में बैठे हैं, तो अभी इसा दिख रहा है, ये चार पिल्लर जो बीच में दिख रहे हैं, ये भी निकल जाएंगे, ये पिल्लर पे नहीं खड़ा, ये अपने आप खड़ा है, विल्कुल, ये दुनिया के लिए एक अजूबा है, मैं जहां भी गया हूं, उनको विश्वास नहीं होता कि इतना आपने मेरा किया, आपका थैंक्स बहुत-बहुत, बच्ता राओ मैं स्वागत से, आज भी बचने की पुरी कोशिश की हैं, पर अमेरिका में बच नहीं पाया, उन्हें पकड़ लिया मेरे को, और मुझे बोले कि जब आपको अंग्रेज लोग जब आपको हार डालें, इंसल्ट हो रही, तो मैंने डाल के रखे उदर कितनी देर, आमें, अमेरिका टूर एक ब्लेस टूर था, बहुत से लोग जो प्रेजिडेंट्स के साथ काम करते हैं, बाइडन के साथ काम करते हैं, ट्रम्प के साथ काम करते हैं, उनके साथ मुझे बैठने का और अपनी गवाही को, मैंने उनको दिया, और सब एक्साइटेड हैं आपके पास आने के लिए, हालेलुया और दुनिया को मालूम हो रहा है कि इंडिया में भी ऐसे लोग हैं इंडियन्स भी ऐसे हैं जो चैरिटी कर सकते हैं जो काम कर सकते हैं जो परमिश्रो के काम को आगे लेके जा सकते हैं तो हमें जो परमिश्रो का नाम है वो भी उंचा हो रहा है हम अपने देश के नाम को भी उचा कर रहे हैं, हमें, हालेलुया, अपनी हाथों को उठाओ, बुलो मसी में की के मेहनत कभी विर्थ नहीं जाती, प्रभीश्य मसी के सामर्थी नाम में हम बांग के हैं, आमें, आपको जब भी परमिशन में कुछ करना है, without expectation करना है, आप प्रार्थ ना करते हैं, इस हिसाब से करनी हैं, कि परमिश्वर उत्तर ना भी दे, तो भी वो मेरा परमिश्वर है, अवाज सुनते हैं पीछे, हाथों को हिलाओ अगर समझ आ रही है तो, लास तक, जब हम fasting करते हैं, इस हिसाब से करनी है, कि अगर मुझे उत्तर ना भी आए, तो भी वो मेरा परमिश्वर है, मैं आपको हाट बता रहा हूँ परमिश्वर का, मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जो कभी फेल नहीं हुआ बाइबल में, हमें परमेशर को यूज नहीं करना हमें परमेशर को इस्तेमाल नहीं करना हमें परमेशर को एक इंस्ट्रूमेंट नहीं समझना चंग्याई का बरकत का जिसे हम आएं और इस्तेमाल करें और इस्तेमाल करने के बाद चले जाएं जब लोगों को स्टपनी आदत करने की बहुत आदत होती है कि पेंचर हो गया स्टपनी निकाल लो गाड़ी का ध्यान नहीं रखा तो किसी दिन स्टपनी भी पेंचर निकलती है और आप सड़क पर खड़े हो जाते इश्यमसी को इस्तेमाल नहीं करना बाइबल में लिखा मसी में की गई मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती जब हम यहाँ पे चैरिवडी का काम काम करे थे कोविड का काम करे थे कोविड के उस ताइम में जहां पर आप भी जानते एपरिल जब एपरिल मार्च में जब 2020 में जब पहला lockdown लगा और सब NGO, सब लोग, सब यहां तक ही बहुंसे men of God भी छुप गए थे और नजर नहीं आये थे, तब हम सड़कों के उपर थे पंजाब पुलिस के साथ, आपको मालूम है, everyday, रोज, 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 पूरा ध्यान, सब कुछ बंद करके, कंस्रक्शन बंद करके, मिनिस्ट्री के काम बंद करके, पूरी charity में, लोगों को राशन देने में, जो अब तक काम चल रहे है, वो बंद नहीं हुआ, मेरी family मुझसे बोलती थे कि आपको, आप इतनी, आपने इतनी charity की है, अगर, इतनी charity की है कि हमें इंडिया में बहुत पता नहीं कितने इनाम मिल चुके होते अभी तक, कितने award मिल चुके होते अभी तक, मैंने का हम award के लिए नहीं कर रहे हैं, God's time is the best time, और जब, जब अमेरिका की government ने मुझे बताया कि हम आपको उस charity के लिए, उस काम के लिए, जो परमेशर का आप कर रहे हैं, हम आपको honor करना चाहते हैं, state की और से, central government की और से, शेहरों की और से, तो जिस दिन मुझे वो award मिल रहे थे, तब इंडिया में 16 अगस्त था, मेरा जनम दिन spiritual, और वहाँ पे 15 अगस्त था, hallelujah, तो मैंने, वो प्रोग्राम में इसलिए नहीं रखा गया था, कि मैं इंडिया में 16 अगस्त हो, और वहाँ 15 हो, और मैं वहाँ इनाम लूँ, हमने प परमिश्वर वहाँ पे मुझे honor कर रहा था, जब मैंने ध्यान से date देखी, वो वही date थी, जिस दिन में परमिश्वर में आया था, और परमिश्वर मुझे बता रहा था, कि मसी में की गई मेहनत कभी वियर्थ नहीं जाती, लेकिन हमने इनाम के लिए कभी कुछ नहीं किया हालेलुया, जब वहाँ पे सब मेयर, सब जजज और बहुत से लोग वहाँ पे थे, जो इंडियन लोग थे, वो ऐसे ऐसे लोग भी थे जहां जिनके घरों में सुप्रीम कोट के जो चीफ जस्टिस हैं, वो उनके फ्रेंड सरकल में सभी जाते हैं, बुक लांच करने हैं, और उनको परमेश्र का एक-एक को वचन मिला, एक-एक ने वचन सुना, एक-एक ने टेस्टिमनी सुनी, एक-एक जन ने परमेश्र के काम को सुना, हालेलुया, मसी में की कि मेहनत कभी वियर्थ नहीं जाते, आज से दस साल पहले 2012 में, अमेरिका से लोग मुझे इन्वाइ तो वो सिर्फ थैंक्स करता है परमेश्र का, हां, कि परमेश्र ने मेरे रास्तों को खोल दिया, लेकिन जब मैं प्रार्थना में गया तो परमेश्र ने कहा, तुझे अभी अमेरिका नहीं जाना है, जब मैं वापिस आके मैंने उनको कहा कि परमेश्र का आत्मा मुझसे कह लेकि जब मैं प्रार्थन करके वापिस गया तो परमिश्रो की आत्मा ने कहा कि अभी तुझे अमेरिका नहीं जाना दोहसर भारा में दस साल पहले कि जब मैं तुझे कहूं गा, मैं तब तुझे लेके जाओंगा, अब तुने एमेरिका नहीं जाना, और मैं ने मना किया ि मैं आपके पास नहीं आ सकता, अभी क्योंकि परमेश्वर का आत्मा मुझे अलाओ नहीं कर रहा कि मैं इस जहां को छोड़ के आपके पास आउं जल्दी हॉल बुक करो जो करना है जहां कुरूसेड होने जल्दी जल्दी बुक करो मुझे आना है मुझे आना है आप इमेजिन करो जब मैं वहां पर गया हूँ जो आपने देखा है ये 10% है इतने बड़े रास्ते खोले हैं कान से धुआ निकल जाएगा शैतान के आपको मेहनत करते रहना है आपको प्रेयर करते रहना है आपके सामने रिजल्ट आपको लगता है आ रहा है के नहीं आ रहा और शैतान इस बात का फाइदा उठाता है जब आप अपनी सेंस का और अपने दिमाग का और अपनी सोच का परियोग करते हैं कि मैंने 10 साल प्रेयर क जुझत आज जवाब राएं मेरे फायिनेश में फारक पड़ा जुझा प्रमेश्वर करते है। यह 100% पक्का है आपके साथ होगा। आइस मैंने अएसे लोग देखे हैं टाइट देने वाले कि आज नहीं। दस साल में रिजल्ट आता है, बारा में पंदरा में रिजल्ट आता है, ऐसे लोग है जो प्रार्थना कर रहें, कर रहें, कर रहें, पांच साल बद रिजल्ट आता है, लेकिन जब परमेशुर आपको रिजल्ट देता है, जब परमेशुर आपके रास्तों को खोलता है, आप पिर से बोल अपने पड़ोसी को उसमें की गई मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती। हालेलुया। आज यहां आने से पहले जब मैं रास्ते में आ रहा था तो कल रास्ते मेरा प्रार्थना में बहुत में डीप और बहुत जैसे मेरा दिमाग सिर्फ प्रेयर में था और डीप प्रेयर में था और मुझे कुछ भी ऐसे ध्यान नहीं था कि कल मीटिंग है या कैसा है लेकिन आज जब मैं मीटिंग के रास्ते में आ रहा था तो परमेशो की आत्मा ने कहा कि जाकर चर्च में बोलना तुमहारे लिए कुछ भी इंपॉसिबल नहीं होगा और मसा यहां पे मजूद है इंपॉसिबल को पॉसिबल करने का जो कभी नहीं हुआ जो आपके परिवार ने कभी नहीं देखा जो आपने कभी imagine नहीं किया आप उसे receive करेंगे इश्यमसी के नाप में हालेलूया मसी में की गई मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती जो हमने मेहनत की हम करते गए करते गए करते गए परमिश्र की आवास को सुना क्योंकि हर एक अच्छा रास्ता परमिश्र की और से नहीं हर एक open दरौज़ा परमिश्र की और से नहीं इसलिए बहुत से लोग समझ नहीं पाते कि मुझे क्या कब करना है लेकिन जिनके रिष्टे परमिश्र के साथ और जो अपने अग्वों के साथ वफादार होते हैं परमिश्रून के रास्तों को खोलता है मैंने ये नोटिस किया अपनी लाइफ में हालेलुया जो काम परमिश्रूने अब लेने थे अगर मैं बारा में जाता तो शायद ये काम नहीं होता मुझे मालूम है हालेलुया उसमें की गई मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती आप मेहनत करते रहते हैं आप प्रार्थना में बने रहते हैं आप परमिश्रून के वचनों से हटते नहीं आप अपने सेंस का इस्तेमाल नहीं करते आप परमिश्रून में खड़े रहते imagine करो sense का इस्तेमाल करता करता नमान कोड़ी जब उसको बोला कि जाओ और साथ दुबकिया मार यर्दन में अगर वो कहता कहता मेरी नदियां ज्यादा उत्तम है ज्यादा साफ है मुझे यर्दन गंदी नदी में दुबकी मारने की जुरूरत नहीं हालेलुया कई बार हम कमफर्टेबल प्लेस जूनते है वो चर्च जहाँ पर लाइनों में लगना न पड़े अराम से बैठ जाओ यह खुदा का घर ही है हाँ जहाँ पर आने जैम सीके और जाने वक्त भी हाथ आप से मिला कर आपके लिए ले हैंड करके जब भी डाल के आपको वैसा पसंद है और ऐसे नमान को पसंद था पर हो सकता है जो आपको पसंद हो उससे कोड ना जाए और नमान को यह मुश्किल लग रहा था कि यर्दन नदी में मैं एक सैना पती हूँ मेरा एक ओधा है मैं एक जबर्दस आदमी हूँ लेकिन मुझे गंदी नदी में साथ दुबकिया मारने के लिए बोल दिया गया जबी भी परमेश्वर आपकी ग्रोथ करता है आप अनकमफर्टेबल चीजों से होकर गुजरते हैं जबी भी वो आपको अगले लेवल पर लेके जाता है आपकी लाइफ में कुछ अनकमफर्टेबल आपको महसूस होता है जब एक पोधा उस बीज से निकलता है उसको अनकमफर्टेबल लगता है ग्रोथ हमेशा अनकमफर्टेबल फिल करवाती है आपको लेकिन अगर आपको growth नहीं करनी आपको blessing नहीं लेनी आपको एग ही जगा पे रहना है फिर आप comfortable होकर जहां भी है वहां रह सकते लेकिन अगर आपको कुछ करना है जो पहले कभी नहीं हुआ आपको अपने comfort zone से बाहर आना पड़ता है और बाइबल कहती है नमान जब जा रहा था गुस्से में तो उसके जो असिस्टन था उसने बुला कि अगर वो आपको बड़ी मुश्किल बात कह देता तो तब भी आप करते ना तो अब क्यों नहीं आप कर सकते हैं साथ दुब के ही मार नहीं है मार के काम न विड़ो और बाइबल कहती है जैसे साथवी डुब की वजी उसका शरीर बच्चों के समान साफ हो गया परमिश्व के लिए कमफट से बाहर आओ हालेलुया एक बार विरोध हो गया तो हम डर जाते नहीं अब हम सुस्वाचार सुनाने इस गाउं में नहीं जाएंगे क्योंकि विरोध हो गया आपको कमफट चाहिए कमफट में ब्लेसिंग नहीं जब हम गरते नहीं हम बुझते नहीं चाहिए अनकमफर्ट आजाए लाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम आजाए थोड़ी सी असहजता थोड़ी सी मुश्किल आजाए लेकिन फिर भी हम रुपते नहीं और अपने काम को करते रहते हैं ब्लेसिंग के हगदार होते हैं फिराब और यही बात नमान को लग रहा था कि मुझे कमफर्ट में रहना था मेरे अंदर मुझे बुलाता अपने घर में मेरे पे तेल लगाता मेरे सिर पे हाथ रखता मुझे हील करता चाय पानी पिलाता मैं उसको लाखोर रुपे देता और मैं आ जाता यह उसका प्लैन था लेकिन जरूरी नहीं जो आपका प्लैन है वो परमिश्र का भी प्लैन है जब वो गया तो अंदर से अलिशा ने का कि इसको जाके कह दो कि यर्दन में साथ दुपके हमारे यह जो कैले इसका कोड़ चला जाएगा और बाहर आके ग्रीट भी नहीं किया मिला भी नहीं है लो हाई भी नहीं कि कुछ नहीं किया जो हालेलुया आप जब यहां पे आज बैठे हैं मैं आपसे हेलो हाइ करें चाहें करूं चाहें नहीं पवितरात्मा आपको टच कर रहा राइट नहों आप जब वापिस जाएंगे अपनी डिलिवरंस के साथ जाएंगे आज से लेकर साथ संडे हम डिलिवरंस संडे करेंगे परमिश्वर ने कहा पूरे साथ संडे सुनों मेरी बाद यह संडे मिला के आज संडे से पूरे साथ संडे हम छुटकारे के लिए प्रार्थना करेंगे अगले साथ संडे तक आपको लगातार मीटिंग अटेंड करनी है और सेवन्थ संडे आज से लेकर साथ संडे ऐसनी टेस्टेमनिस पैदा होंगी आपकी लाइश में मैं ये प्रेयर कर रहा था कि परमिश्व मुझे डिलिवरंस के लिए प्रार्थना करनी है एक ओवराल डिलिवरंस के लिए तो परमिश्व का आतना मुझे रोक रहा था अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं तो आज से वो शुरू होगा हर संडे साथ संडे सुन मेरी बाद ये साथ संडे आपके छुटकारे के होंगे इश्यू के नाब आपको इन साथ संडे में 40-42 दिन जब भी जैसे बनते हैं आपको प्रेयर में रहना, फास्टिंग में रहना चर्च अटेंड करना भूलना नहीं बाकी सब कामों को पीछे छोड़ दो ये साथ हफते जस्ट लगातार खुदा की हजूरी में और जो मैंने आपसे बोला है वो करने के लिए आप लगातार तयार हो जाओ और आप फ्री होके वापिस जा रहें हालिलूया मैं आपको डिलिवरंस में लेके जा सकता हूँ कि मैंने वो डिलिवरंस पाई है परमिश्वर से वो शरीर में भी पाई है वो स्पिरिट में भी पाई है फाइनेंस में भी पाई है वो लोगों से पाई है गलत लोगों से पाई है मैंने हर तरह के डिलिवरंस को टेस्ट किया है ये साथ हफते में आप multiple deliverance को टेस्ट करेंगे अपी हलाइफ गलत लोगों से आप छुटकारा पाएंगे आप गलत सिस्टम से छुटकारा पाएंगे बिमारियों से पाएंगे तुष्टात्माव से पाएंगे गरीबी के श्रब से पाएंगे परिवार के श्रब से पाएंगे आप आप इस छुटकारे को लेंगे युश्व मसी के नाम में हालेलूया पहला कुरंतिया पंद्रा उसकी अठ्विंजाद को आप घर जाके पड़ेंगे दोबारा से जो मैंने आपको बोला है मसी में की गई मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती आमेन मीडिया टीम इसे निकाल के रखेगी को कि ये बिल्कुल पवितरा आत्मान मुझे अभी दिये आपको उसे स्क्रिंट पर दिखाना जब निकल जाये तो अपने प्रोसी को बोलो मसी में की गई मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाती आमेन अब आपको ये बात समझनी है कि अब साथ हफ़ते में आपको डिलिवरंस के उपर और किस तरह से परमेश्वर से हमने छुटकारों को लेना है मैं आपको इसके उपर वचन दूँगा आप तयार है क्या मैंने का आप तयार है के नहीं और अगर ये वचन आपने पकड़ लिया और आप इस हिसाब से चलते रहें आप बड़े से बड़े बंधन को तोड़ कर वापिस आ रहे है बड़े से बड़े वो आपके बेटे का हो वो आपके नशे का हो वो आपके करजे का हो आप उसे तोड़ देंगे इशु मसी के नाद हालेलुया हालेलुया अपने प्रोस्ति को बोलो बने रहो अडे रहो और खडे रहो आमेन